नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। एक बेहद ही दुखद खबर जो है वो इस वक्त सामने निकल करके आ रही है। आपको बता दें कि टिकटॉक स्टार और भारतीय जनता पार्टी नेत्री sonali phogat की मौत हो गई है। गोवा में हार्ट अटैक की वजह से 42 वर्षीय sonali phogat का निधन हो गया है। sonali phogat ने 2019 में हरियाणा चुनाव में बीजेपी के टिकट पर आदमपुर से विधानसभा का चुनाव लड़ा था। चुनाव के दौरान वो टिकटॉक पर अपने वीडियोस के लिए भी काफी चर्चित रही थी। भाजपा नेता और अभिनेत्री sonali phogat का सोमवार रात गोवा में दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। बताया जा रहा है कि वे बीजेपी के नेताओं के साथ गोवा में थी। मौत से कुछ समय पहले sonali phogat ने अपना एक वीडियो पोस्ट किया था। साथ ही उन्होंने ट्विटर अकाउंट पर अपनी प्रोफाइल पिक्चर भी बदल दी थी। स्थानीय प्रशासन उनकी मौत की वजह की पुष्टि करने में जुटा है। आपको बता दें कि sonali phogat reality show Bigg Boss 14 का भी हिस्सा थी। इस शो के दौरान उन्होंने अपनी निजी जिंदगी को लेकर के कई बड़े खुलासे किए थे। बहरहाल आपको बता दें कि इन तमाम मुद्दों के बीच में sonali phogat का जो है इस तरीके से अचानक निधन हो जाना वो सभी के लिए एक सदमे की तरह देखा जा रहा है। आपको बता दें कि 2019 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने sonali phogat को आदमपुर से टिकट दिया था। हालांकि वो चुनाव हार गई, लेकिन उनकी किस्मत पलट गई। 2020 में sonali phogat का एक वीडियो खूब वायरल हुआ था। इस वीडियो में sonali phogat एक अधिकारी को चप्पल से मारती हुई नजर आई थी। इसी साल सोनाली को बिग बॉस 14 के घर में जाने का मौका मिला। सोनाली टिकटॉक स्टार के साथ अभिनेत्री भी थी और कई म्यूजिक एल्बम में भी नजर आ चुकी थी। इनकी इकलौती बेटी है जिसका नाम यशोधरा है। आपको बता दें कि अब यहाँ पर देखा यही जा रहा है कि चारों तरफ जो ये माहौल बना हुआ है उस माहौल के बीच में sonali phogat को लेकर के इस दुखद खबर ने सभी की नींदें उड़ा दी है। आपको बता दें कि सभी के लिए किसी सदमे से वाली खबर सामने होकर के आई है, क्योंकि यहाँ पर देखा यही गया था कि sonali phogat जो है वो बिल्कुल ठीक थी। उन्होंने ट्विटर अकाउंट का भी इस्तेमाल किया, वीडियो भी अपलोड किया और उसके बाद फिर अचानक खबर आती है कि उन्हें दिल का दौरा पड़ा है, जिसके बाद से तमाम उनके परिजन और उनके जान पहचान के लोग जो है सभी सदमे में आ चुके हैं, क्योंकि थोड़ी ही देर पहले जिस शख्स को बिल्कुल ठीक देखा, थोड़ी ही देर बाद उस शख्स को हार्ट अटैक की चपेट ने मौत के आलम तक पहुंचा दिया। तो ये बेहद ही दुखद खबर जो इस वक्त हम आपको बता रहे थे। आप अपने तर्क जो है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। भावभीनी श्रद्धांजलि भी आप हमारे कमेंट सेशन के दौरान जो है वो आप दे सकते हैं sonali phogat को। फिलहाल हमारे इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए।